Hello everyone and welcome back again to another fresh video of Ashutalks. I hope you are doing absolutely fine. तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको AMAZING जॉब अपॉर्चुनिटी बताने वाला हूं जो कि work from home job opportunity है एंड आप सभी इस जॉब रोल में अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे सिर्फ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ये है कि आप अठारह प्लस होने चाहिए इस पर्टिकुलर जॉब रोल में। अगर आप अठारह प्लस है एंड ट्वेल्थ पास आउट है तो आप सभी इस जॉब रोल में अप्लाई कर सकते हैं and work from home job होने वाला है आप सभी के लिए। इसका मतलब आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं, आपके पास सिर्फ एक लैपटॉप होना चाहिए और इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए इस पर्टिकुलर जॉब रोल में अप्लाई करने के लिए। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरी डिटेल्स बताने वाला हूँ कि क्या क्या जॉब का क्राइटेरिया है दोस्तों, रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या है, किस तरह से आपको जॉब रोल में अप्लाई करना है, पूरी डिटेल्स मैं आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को एंड तक के जरूर देखें दोस्तों, ताकि आपको सभी इंफॉर्मेशन डिटेल में पता चल जाए। अब जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, मेरे चैनल पर दोस्तों आपको बहुत सारे ऑफ कैंपस ड्राइव देखने मिल जाते हैं, इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटीज देखने मिल जाते हैं, work from home job देखने मिल जाते हैं। तो आप मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए ताकि आपको हर न्यू वीडियो की अपडेट मिलती रहे। अब आ जाते हैं हमारे मेन टॉपिक पर, बात कर लेते हैं जॉब के बारे में। तो जैसे कि आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हो, यहाँ पे आपको जॉब प्रोवाइड की गई है कॉन्सेंट्रिक करियर्स की तरफ से। तो यहाँ पे आपको इसका पेज का पेज देखने मिल जाता है, इसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। साथ साथ आपको और भी बहुत सारे जॉब्स की दोस्तों लिंक देखने मिल जाती है, वो जॉब्स अभी भी अवेलेबल है दोस्तों, तो आप उसमें अभी भी अप्लाई कर सकते हो। लेकिन वीडियो को पूरा देख लीजिए दोस्तों, उसके बाद इस जॉब में अप्लाई कीजिएगा ताकि आपको पूरी डिटेल्स पता चल जाए। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे आपको दो रोल देखने मिल जाते हैं, customer support advisor and technical support advisor. तो दोनों के ही बारे में मैं बताने वाला हूँ क्या क्या की रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। तो जैसे कि आप देख सकते हो, handle customer engagement for some of the world biggest brand. तो दोस्तों ये इंटरनेशनल कंपनी है, तो बहुत ही अच्छे आपको कॉन्टैक्ट मिल जाते हैं यहाँ पे, बहुत ही अच्छी आपको सैलरी भी मिल जाती है जो कि अभी डिस्क्लोज नहीं की गई है, लेकिन आई I am sure दोस्तों बहुत ही अच्छी सैलरी मिलने वाली है आपको यहाँ पे, क्योंकि इंटरनेशनल कॉलिंग की करना पड़ेगा आपको इस जॉब में। आगे की आगे की इस वीडियो में आप देखने ही वाले। Handle customer engagement for some of the world biggest brand, responsible for all customer related queries and question. तो दोस्तों कस्टमर्स को कोई भी क्वेरीज होती है, इंक्वायरीज होती है, क्वेश्चंस होते हैं, तो उसके लिए आप रिस्पॉन्सिबल होंगे, आपको उनको आंसर करना होगा। Be a dynamic team player in fast pace high energy change orientation environment. तो दोस्तों आपको काम करना होगा, टीम वर्क करना होगा, ये सभी चीजें यहाँ पे मेंशन की गई है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात कर ली जाए तो six month contact centre experience preferred, तो not mandatory. दोस्तों यहाँ पे एक्सपीरियंस मैंडेटरी नहीं है, अगर आप टोटली फ्रेशर्स हो इस फील्ड में तो भी आप इस जॉब रोल में अप्लाई कर सकते हो, लेकिन अगर आपके पास सिक्स मंथ का दोस्तों एक्सपीरियंस है तो बहुत ही अच्छी बात हो जाती है। और आप देख सकते हो minimum eighty year eighteen years old, तो आपका एज एटीन प्लस होना चाहिए। मिनिमम क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो ten plus two minimum qualification mention किया गया है, मतलब अगर आप ट्वेल्थ पास आउट हो तो आप इस जॉब रोल में अप्लाई कर सकते हो, लेकिन अगर ग्रेजुएट है तो और भी अच्छी बात हो जाती है, और भी ज्यादा प्लस पॉइंट मिल जाता है।
Logical problem solving skills आपके पास होनी चाहिए and ability to multitask, exemplary oral and written communication skill. तो दोस्तों आपके written and oral communication skill strong होनी चाहिए। Open to working in multiple shift. तो दोस्तों यहाँ पे आपको मल्टीपल शिफ्ट मिल सकती है, तो उसके साथ आप काम करने के लिए, एडजस्ट करने के लिए ओके होना चाहिए। Proactive with keen attention to details, understanding and empathic toward customer. तो ये सभी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मिल जाता है कस्टमर सपोर्ट एडवाइजर की जॉब रोल का। अब यहाँ पे आपको टेक्निकल सपोर्ट एडवाइजर का यहाँ पे जॉब रोल देखने मिल जाता है, इसकी सभी डिटेल्स मिल जाती है। तो यहाँ पे आपको थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस चाहिए मिनिमम, लेकिन ये एक्सपीरियंस जॉब है और एटीन प्लस होना चाहिए। यहाँ पे भी सेम ही चीज है, लेकिन यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा गया है, तो हम इसके बारे में डिस्कस नहीं करते, हम कस्टमर सपोर्ट एडवाइजर के जॉब रोल के ही बारे में डिस्कस करते हैं। अब मैं किस तरह से आपको अप्लाई करना है ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो जैसे कि आप स्क्रोल डाउन करते हो, यहाँ पे आपको एक फॉर्म देखने मिल जाता है। यहाँ पे आपको अपनी बेसिक डिटेल्स ऐड करनी है, जैसे नेम हो गया, फोन नंबर हो गया, ईमेल एड्रेस हो गया, फिर आप कौन से पोजीशन के लिए इंटरेस्टेड हो। तो दोस्तों अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो आपको कस्टमर सपोर्ट एडवाइजर के रोल के लिए अप्लाई करना है। एंड लोकेशन, यहाँ पे आपको बहुत सारी लोकेशन देखने मिल जाती है, वो लोकेशन आप सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आप आप जहां रहते हो वहां की लोकेशन नहीं देखने मिलती है तो आपके नियर अबाउट जो भी दोस्तों सिटी है वो आप सिलेक्ट कर सकते हो, जहां की आपको लैंग्वेज आती है वो सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हो मुंबई, बेंगलोर, चेन्नई, गुड़गांव, पुणे, कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो। मैं महाराष्ट्र में रहता हूँ इसलिए मैं पुणे या मुंबई सिलेक्ट कर लेता हूँ दोस्तों। इस तरह से आप जैसे ही सिलेक्ट कर लेते हो आपको टेक the test पे क्लिक करना है। आप इस पे जैसे ही क्लिक करते हो आपके सामने इस तरह का रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो जाता है। तो यहाँ पे आपको अपनी बेसिक डिटेल्स ऐड करनी होती है, सभी बेसिक डिटेल्स ऐड करना जरूरी है। जहां पे भी एस्टेरिस्क मार्क देखने मिल जाता है वो ऐड करना है। First name, middle name, last name add करना है, फिर आधार नंबर, फिर आपका जो आधार नंबर है वो वेरीफाई करना है, फिर अपने फादर्स नेम ऐड करना है, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, आपका एड्रेस क्या है वो ऐड करना है, आप कौन से सिटी में रहते हो, स्टेट में रहते हो वो ऐड करना है। इसके बाद जैसे ही आप ऐड कर लेते हो तो यहाँ पे आपको पूछा जाता है कि आप एटीन प्लस हो या नहीं, तो यहाँ पे आपको यस सिलेक्ट कर देना है। एंड प्रीफर्ड वर्क लोकेशन आपको यहाँ सिलेक्ट कर देना है दोस्तों। कोई भी सिटी आप सिलेक्ट कर सकते हो क्योंकि ये तो Work From Home ही होने वाला है। Are you willing to relocate to a preferred location, तो यहाँ पे भी आपको यस यस करना है सभी जगह। How did you get to know about this opportunity, यहाँ पे आप सोशल मीडिया ऐड कर सकते हो। फिर यहाँ पे आप कोई भी जो भी आपके मन से सिलेक्ट करना है आपको Facebook, Instagram, YouTube, Quora, Google search, कोई भी आप सिलेक्ट कर सकते हो। सब जगह पे आपको mostly add yes yes add कर देना है। फिर एजुकेशन, वर्क एक्सपीरियंस, ये सभी चीजें आपको ऐड कर देना है। फिर उसके बाद आपके कोई फॉरेन लैंग्वेज में सर्टिफिकेशन है तो वो ऐड कर देना है, अगर नहीं है तो वो भी कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। Have you work in the Concentrix, आप ही कॉन्सेंट्रिक कंपनी में पहले काम कर चुके हो क्या? अगर नहीं तो यहाँ पे नो पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक कैप्चा ऐड करना है। कैप्चा जैसे ही ऐड कर लेते हो आपको दोनों जगह I agree पे क्लिक करना है, एक्सेप्ट करना है दोस्तों, और स्टार्ट असेसमेंट now पे क्लिक कर देना है। आप जैसे इस पे क्लिक करते हो आपकी एक बेसिक असेसमेंट ली जाएंगी छोटी सी, ताकि आप इस जॉब के लिए एलिजिबल हो या नहीं हो, आपको बेसिक नॉलेज है या नहीं। यहाँ पे बेसिकली आपका एप्टीट्यूड चेक किया जाएगा, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल चेक की जाएंगी। तो यहाँ पे आप असेसमेंट दे सकते हो दोस्तों।
जैसे ही आप इसके लिए रजिस्टर हो जाते हो, आपके ईमेल आईडी पे दोस्तों एक ईमेल आ जाता है, वहां पे आपको मेंशन किया जाता है दोस्तों, इसकी लिंक प्रोवाइड कर दी जाती है असेसमेंट की, वहां से आप असेसमेंट एसेस कर सकते हो। आप असेसमेंट अभी भी ले सकते हो या तो बाद में भी ले सकते हो, टोटली आप पर डिपेंड है दोस्तों। तो ये थी job role opportunity Concentrix company की तरफ से। I hope आपको ये पसंद आई हो। Work from home job opportunity आप सभी के लिए, अगर आप अठारह प्लस हो तो आप इस जॉब रोल में अप्लाई कर सकते हो। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए इस वीडियो को, एंड अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो तो SUBSCRIBE कर दीजिए ताकि आपको हर न्यू वीडियो की अपडेट मिलती रहे। Thank you.